hello friends, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे monthly current affairs 2022 में अप्रैल के पूरे महीने के करंट अफेयर्स के very important question answer. तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन है, हाल ही में कौन गगन तकनीक का इस्तेमाल करने वाली भारत की पहली एयरलाइन कंपनी बनी? तो वह है इंडिगो। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे जेम्स ड्रिंगवेल रिवाई का अठासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थे मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री। हाल ही में कौन वैक्यूम सीवर तकनीक का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बना है? तो वह है आगरा। हाल ही में किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय महिला खिलाड़ी एल वेरा ब्रिटो का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थी हॉकी प्लेयर। हाल ही में कौन सा गांव भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत बना है? तो वह है पल्ली गांव, जम्मू कश्मीर। हाल ही में कौन गैर बैंक ऋणदाता कंपनी आदित्य बिरला कैपिटल की नई सीईओ बनी है? तो उनका नाम है विशाखा मुले। कौन व्यक्ति हाल ही हज कमेटी ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन बने हैं? तो नाम है एपी अब्दुल्ला कुट्टी। हाल ही में किसे Laureus sportsman of the year 2022 के रूप में चुना गया है? तो नाम है मैक्स वेरस्टापेन। हाल ही में जारी वर्ष 2021 की सिपरी की रिपोर्ट के मुताबिक भारत को सैन्य खर्च मामले में कौन से स्थान पर मिला है? तो वह है तीसरा स्थान मिला है। हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे मवाई किबाकी का नब्बे वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थे केन्या के पूर्व राष्ट्रपति। हाल ही में किस भाषा की मशहूर लेखिका बीना पानी मोहंती का पचासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थी उड़िया भाषा की मशहूर लेखिका। हाल ही में कौन अपने हर गांव में पुस्तकालय वाला भारत का पहला जिला बना? तो वह है जामताड़ा जिला, झारखंड। प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को मनाते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए? तो नाम है सुमन बेरी। प्रतिवर्ष दुनिया भर में world book and copyrights day कब मनाया जाता है? तो 23 अप्रैल को मनाते हैं। हाल ही में किसे पीएम मोदी के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? अजय सूद के लिए। प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को मनाते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में दिल्ली के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए? तो नरेश कुमार। हाल ही में किस राज्य में OIL द्वारा भारत का पहला शुद्ध हाइड्रोजन संयंत्र शुरू किया गया? तो OIL अर्थात ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा, तो वह असम में किया गया। हाल ही में किस किसे बीमा कंपनी डिजिट इंश्योरेंस के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो नाम है जसलीन कोहली। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय लोक दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 अप्रैल को मनाते हैं। हाल ही में किस टीम से संबंधित खिलाड़ी कायरन पोलार्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो वह है वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी। कौन व्यक्ति हाल ही में प्रौद्योगिकी कंपनी विप्रो के भारत के नए कंट्री हेड बने हैं? तो नाम है सत्य ईश्वरन। हाल ही में कौन राज्य स्तर पर एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना? तो वह है राजस्थान। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय दलहन एवं अनाज संघ के नए अध्यक्ष बने हैं? नाम है बिमल कोठारी। प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 19 अप्रैल को। हाल ही में प्रफुल्ल कर का तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ। वह प्रसिद्ध थे, तो वह गीतकार थे, गीत के लिए प्रसिद्ध थे। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के अगले थल सेना प्रमुख नियुक्त किए गए? तो नाम है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। हाल ही में किस शहर में रेडियो अक्ष नाम से नेत्रहीनों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल लॉन्च हुआ? तो वह नागपुर में। प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 18 अप्रैल को। प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? 17 अप्रैल को। तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में किस तारीख को प्रतिवर्ष समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की? 14 अप्रैल को। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व आवास दिवस कब मनाया जाता है? 16 अप्रैल को। हाल ही में 15 अप्रैल 2022 को किस राज्य ने अपना 75वां स्थापना दिवस मनाया? हिमाचल प्रदेश ने। प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? 15 अप्रैल को मनाते हैं। किस देश को हाल ही में वर्ष 2023 के street child cricket world cup की मेजबानी मिली? तो वह भारत के लिए। हाल ही में किसने EY entrepreneur of the year 2021 का सम्मान जीता? तो फाल्गुनी नायर ने। प्रतिवर्ष पूरे भारत में अंबेडकर जयंती कब मनाई गई है? तो वह 14 अप्रैल को। हाल ही में कौन जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बना? तो वह है इक्वाडोर। प्रतिवर्ष भारत भर में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 अप्रैल को। हाल ही में किसे पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार देने की घोषणा हुई? तो वह नरेंद्र मोदी के लिए। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मार्च 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो नाम है बाबर आजम के लिए। कौन व्यक्ति हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बने? डॉक्टर मनोज सोनी। हाल ही में शहबाज शरीफ भारत के किस पड़ोसी देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो वह बने हैं तो वह बने हैं पाकिस्तान के।
हाल ही में कौन आईपीएल क्रिकेट में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बने? तो वह हैं रविचंद्रन अश्विन। हाल ही में किस ड्राइवर ने F one Australian Grand Prix 2022 race जीती? तो नाम है चार्ल्स लेक्लर्क। प्रतिवर्ष विश्व में होमो होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अप्रैल को मनाते हैं। प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो वह 7 अप्रैल को। हाल ही में किसी वर्ष 2021 का सरस्वती सम्मान दिया गया है? तो उनका नाम है रामदरश मिश्र। हाल ही में विक्टर ओरबान किस देश के चौथी बार प्रधानमंत्री बने? तो वह हंगरी के। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए विदेश सचिव नियुक्त किए गए हैं? तो उनका नाम है विनय मोहन क्वात्रा। चौंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स में किसने बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड जीता? तो नाम है ओलिविया रोड्रिगो। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने मियामी ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो नाम है कार्लोस अल्कराज। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 जीता है? तो वह ऑस्ट्रेलिया ने। हाल ही में किसे दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? विकास कुमार के लिए। कौन व्यक्ति हाल ही में एनएबीएच के नए अध्यक्ष बने हैं? तो वह महेश वर्मा। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक बने? तो नाम है डॉक्टर एस राजू। प्रतिवर्ष रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया स्थापना दिवस कब मनाते हैं? तो एक अप्रैल को मनाते हैं। प्रतिवर्ष एक अप्रैल को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो ओडिशा का। हाल ही में कौन आईपीएल क्रिकेट में अब तक के सबसे ज़्यादा विकेट 171 लेने वाले गेंदबाज बने? तो वह हैं ड्वेन ब्रावो। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे भीम बहादुर गुरुंग का तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थे सिक्किम राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री। हाल ही में किसे बीसी हाल ही में किसे BBC India sports women's of the year 2021 का पुरस्कार जीता? तो वह जीता है मीराबाई चानू ने। हाल ही में 31 मार्च को पूरे भारत में आनंदी गोपाल जोशी का जन्मदिन मनाया गया, तो वह कौन थी? तो वह थी भारत की पहली महिला डॉक्टर आनंदी गोपाल जोशी। प्रतिवर्ष राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो 30 मार्च को। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.